नमस्कार दोस्तों, तो आज था Hindi Yuvakbharati का पेपर 12वीं का। आज हम वीडियो में देखने वाले हैं कि क्या उसके आंसर हो सकते हैं, आंसर कैसे होने चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले कुछ सूचनाएं दी हैं। तो देखो यार, मैंने कहा था कि आदर्श बदला या फिर पाप के चार हथियार, जो पहला पैसेज है उसमें से ही आएगा, और देखो उसी में से आया पाप के चार हथियार। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। आकृति पूर्ण कीजिए, संसार में, जीवन में, व्यवस्था में, व्यवहार में। तो इसमें क्या है आपको बताना था, ये आपको देखो यहीं पर मिल जाएगा दूसरे पैसेज में। संसार में पाप है, जीवन में दोष है, व्यवस्था में अन्याय है, व्यवहार में अत्याचार। तो आपको ऐसे लिखना, संसार में पाप, जीवन में दोष, व्यवस्था में अन्याय एंड व्यवहार में अत्याचार, ऐसे आपको लिखना था। Then समाज सेवा ही ईश्वर सेवा है, इस पर अपने विचार 40 से 50 शब्दों में लिखिए। तो भाई इसका आंसर मैं नहीं बताने वाला हूँ, अपने शब्दों में लिखना था। तो आपने यहाँ पर कुछ भी लिखा है ना तो आपको मार्क्स मिलेगा ही। आपने अगर इसको खाली छोड़ा है तो नहीं मिलेगा मार्क्स। अगर कुछ भी लिखा है आपने यहाँ पर 2-4 लाइन लिखा है तो मार्क्स मिलेगा, इसलिए मैं इसका आंसर बताने वाला नहीं हूँ। उसके बाद एक दूसरा पैसेज है जो कि आपका सुनो किशोरी, इसका है। तो देख लेते हैं क्या है। सबसे पहले है कारण लिखिए, बदलते वक्त के साथ नए मूल्यों को पहचान कर हमें अपनाना है। तो देखते हैं कि इसका आंसर कहाँ पर है। देखो, बदलते वक्त के साथ बदलते समय के नए मूल्यों को भी पहचान कर हमें अपनाना है। बिना समझे बिना पहचाने कुछ भी नया अपनाने से लाभ की बजाय हानि उठानी पड़ सकती है। यहाँ पर इसलिए इसका आंसर ये आ जाएगा, बदलते वक्त के साथ नए मूल्यों को पहचान कर हमें अपनाना है। क्योंकि इसका आंसर यहाँ पर है। देखो, बिना समझे बिना पहचाने कुछ भी नया अपनाने से लाभ के बजाय हानि उठानी पड़ सकती है। दूसरा कारण है, अपने टूटे फूटे मूल्यों को भरसक जोड़कर खड़ा करने से कोई लाभ नहीं है। इसका देखते हैं कहाँ पर है। देखो इसका सेकंड पैसेज में है, हमारे बहुत से पुराने मूल्य अब इतने टूट फूट चुके गए हैं कि उन्हें भी जैसे तैसे जोड़कर खड़ा करने का मतलब होगा। तो इसका आपको लिखने का यहाँ से लिखना था कि पुराने टूटे फूटे मूल्य को जैसे तैसे जोड़कर खड़ा करने का मतलब होगा कि अपने आधार को कमज़ोर करना। तो इसलिए आपको यहाँ पर लिखना था टूटे फूटे मूल्य का नहीं लाभ है। उसके बाद उपयुक्त गद्यांश में प्रयुक्त शब्द युग्म ढूंढ कर लिखिए। तो बहुत सारे शब्द युग्म हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे सबसे पहले टूट फूट, उसके बाद जैसे तैसे, उसके बाद रीति नीति और सड़ी गली, टूटे टूटे फूटे, भीतरी बाहरी, देशी विदेशी। सो कितने सारे आपको यहाँ पर मिल गए इजीली। आपको यही सब लिखने थे, जैसे कि टूटे फूटे, जैसे तैसे, रीति नीति, उसके बाद सड़ी गली, भीतरी बाहरी, देशी विदेशी, टूटे फूटे, ऐसे आपको चार को ही लिखने थे जो कि बहुत आसान थे। उसके बाद फिर से आपका 100 मत का क्वेश्चन है जो आपको अपने हिसाब से लिखना था, मैं नहीं बताऊंगा। उसके बाद निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 80 से 100 शब्दों में लिखिए। तो ये आपका भाई डाइजेस्ट में था, इजी है, ज़्यादा कुछ इतना हार्ड नहीं था। डाइजेस्ट मतलब एक्सरसाइज में था। बैजू बावरा संगीत का सच्चा पुजारी है, इस विचार को स्पष्ट कीजिए। तो आपने यहाँ पर देखो ए वाला लाइन लिखा होगा, ए वर्ड लिखा होगा कि बैजू बावरा ने तानसेन को माफ़ कर दिया, ठीक है, उसकी सज़ा माफ़ कर दी, और इससे हमें सिद्ध होता है कि बैजू बावरा संगीत का सच्चा पुजारी है, उसने घमंड नहीं किया। ऐसा वैसा आपने लिखा होगा ना कि शुरू में क्या हुआ था, बैजू बावरा के पिता को तानसेन के कारण अपनी जान से हाथ धोना पड़ा था, उसे मौत की सज़ा हुई थी। सो ऐसा आपने लिखा होगा थोड़ा एक कहानी जैसा, तो आपको वहाँ पर बहुत अच्छे मार्क्स मिलने वाले हैं। अगला है ओजोन विघटन संकट से बचने के लिए किए गए अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों को संक्षेप में लिखे। तो ये आपको यहाँ पर लिखना था कि बहुत सारे मीटिंग्स हुई थी कनाडा में, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुए थे बहुत सारे। एंड उसके बाद सुनो किशोरी पाठ के आधार पर रूढ़ी परंपरा तथा मूल्यों के बारे में लेखिका के विचार स्पष्ट किए। तो आपको यही यहाँ पर लिखना था कि रूढ़ी परंपराएं में अंतर बताना था कि जो रूढ़ी होती है वो एक जगह पर ठहरी होती है, परंपरा गतिशील होती है। सो ये सब आपको लिखना था। उसके बाद निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न का मात्र एक वाक्य में उत्तर लिखिए। सुदर्शन जी का मूल नाम तो यहाँ पर आपको लिखना था। देखो मैंने कहा था साहित्य संबंधी सामान्य ज्ञान में से आने वाले हैं, तो इसी साहित्य में कुछ इतना हार्ड नहीं था। सुदर्शन जी का मूल नाम जैसे कि बद्रीनाथ था। उसके बाद कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी के निबंध संग्रहों के नाम लिखे, तो बहुत इसमें आपका निबंध संग्रह एक था जैसे महके आंगन चहके द्वार, ये लिखना था। उसके बाद आप देख सकते हो सुदर्शन जी ने इस लेखक की परंपरा को आगे बढ़ाया, तो इसमें आएगा आपका मुंशी प्रेमचंद, प्रेमचंद की लेखन परंपरा को आगे बढ़ाया है। उसके बाद आशा रानी वोरा जी की रचनाएं लिखी, तो बहुत सारी रचनाएं थी, इसमें से आपको मिनिमम 2 लिखनी थी रचनाएं, जैसे कि भारत की प्रथम महिला है, स्वतंत्रता सेनानी लेखिका है, क्रांतिकारी किशोरी लेखक पत्रकार। इसमें से आपने कोई भी 2 लिखा होगा तो आपको मार्क्स यहाँ पर मिलने वाला है। उसके बाद पद्य विभाग आता है, तो इसमें देखो कौन सा है, गुरुवाणी में से पैसेज दिया गया था। आरती के लिए सजा थाल, तो आरती के लिए सजा थाल कैसा है आपको यहाँ पर लिखना था। तो यहाँ पर आपको लास्ट वाले पैसेज में दिया गया है, देखो जैसे गगन में काल रविचंद दीपक बने, तारका मंडल जनक मोती। तो यहाँ पर आपको लिखना था कि तारका मंडल मोती की तरह, मलय नील धूप की तरह, वनराई फूल की तरह, वायु का चंवर डुलाना। सो ऐसे आपको लिखना था। अगर आपने ऐसे नहीं लिखा है, ये जो डायरेक्ट वर्ड है इसको ये उठा के लिख दिया है ना, तभी भी आपको वहाँ पर मार्क्स मिलेगा, टेंशन मत लो। उसके बाद उचित मिलान कीजिए, तो यहाँ पर आपको इसका जो पाठ में आए शब्द हैं वो लिखना था। जैसे ईश्वर का प्रभु आएगा, आकाश का गगन आएगा, समय का काल आएगा और खोज का खोजत आएगा। उसके बाद फिर से एक आया है विद्यार्थी जीवन में गुरु का महत्व, तो इस पर आपको अपने विचार लिखने थे, मैं नहीं बताने वाला हूँ, बहुत आसान था, आप अपने हिसाब से कुछ भी लिखो मार्क्स मिलेगा ही। उसके बाद दूसरा एक पैसेज आपका आया है पोयम का, जो कि चुनिंदा शेर में से दिया है। तो सबसे पहला है कृति पूर्ण कीजिए, परिंदों को यह शिकायत है। तो भाई सिंपली मिल गया यहाँ पर, कभी तो सुन मेरे मालिक तेरे दानों में भी शायद लगाए घुन मेरे मालिक, तो इसको ही मॉडिफाई करके अच्छे से लिखना था। उसके बाद हम जिंदगी के चंद सवालों में खो गए, तो यहाँ पर आपको यहाँ पर देख सकते हो सारे जवाब उनके उजालों में खो गए, यही सब आपको लिखना था। एंड बहुत सारे लोगों ने डायरेक्ट जो ये लाइन है उसको ही उठाकर लिख दिया होगा, तो उनको लग रहा होगा कि मुझे वहाँ पर मार्क्स नहीं मिलेगा। ऐसा टेंशन मत लो, आपको वहाँ पर आधा मार्क्स मिलेगा ही, ठीक है, मार्क्स तो आपको वहाँ पर मिलने ही वाला है। उसके बाद उपयुक्त पद्यांश में आए हुए hindi शब्दों के उर्दू शब्द लिखिए। सो पक्षी का सबसे पहले देख सकते हो परिंदा आएगा, सपना का ख्वाब आएगा, प्रश्न का आएगा सवाल एंड उत्तर का आएगा जवाब। उसके बाद फिर से एक स्वमत प्रश्न है, व्यक्ति को अपने जीवन में हमेशा कर्मरत रहना चाहिए, इस कथन के संबंध में अपने विचार लिखिए। तो यहाँ पर आपको अपने हिसाब से लिखना था। एंड उसके बाद देखो ये आपका आता है रसास्वादन। तो इस रसास्वादन ये जो कविता है पेड़ होने का अर्थ, इसी पर मैंने एक वीडियो बनाया था लास्ट एक दिन पहले बनाया था कि ये रसास्वादन कैसे लिखे, तो उसमें मैंने इसी कविता के बारे में बताया था। रचनाकार का नाम एक लाइन में लिखना था, डॉक्टर मुकेश गौतम, ऐसा नहीं, ऐसा लिखना था आपको कि इस कविता के रचनाकार हैं डॉक्टर मुकेश गौतम जी, एक मार्क्स मिल गया। पसंद की पंक्तियाँ आपने कहीं से भी एक आध लाइन उठाकर लिख दी होगी, मिनिमम एक लाइन लिखी होगी, समझ लो मार्क्स मिलने वाला है। पसंद आने का कारण अपने हिसाब से लिखना था, वहाँ पर भी मार्क्स मिलेगा। और कविता की केंद्रीय कल्पना, तो वही है कि पेड़ को बचाना चाहिए। कवि ने पेड़ के माध्यम से हमें मनुष्यों में पेड़ के माध्यम से बहुत ही संदेश दिए हैं, नैतिक मूल्यों की सीख दी है, हमें हार नहीं माननी चाहिए और मुश्किलों से लड़ना चाहिए। यही सब यहाँ पर आपको लिखना था, जो ज़्यादा हार्ड नहीं था। उसके बाद जीवन के अनुभव और वास्तविकता से परिचय कराने वाले वृंद जी के दोहों का रसास्वादन कीजिए। तो यहाँ पर आपको एक पैसेज में आंसर के जैसा लिखना था। एंड मुझे लगता है कि आप लोगों ने यही वाला अटेम्प्ट किया होगा मुद्दों के आधार पर। उसके बाद आगे है निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न का केवल एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो सबसे पहला है त्रिलोचन जी के काव्य संग्रहों के नाम लिखिए। दो काव्य संग्रहों के तो बहुत सारे हैं, जैसे कि धरती, दिगंत, गुलाब और बुलबुल, उस जनपद का कवि हूँ, कोई भी दो लिखने थे। उसके बाद वृंद जी की प्रमुख रचनाएं लिखिए, मिनिमम दो लिखना था। इसमें आप लिख सकते थे वृंद सतसई, यमक सतसई। उसके बाद डॉक्टर मुकेश गौतम जी की रचनाएं लिखिए। तो इसमें जैसे है अपनों के बीच, सतह और शिखर, प्रेम समर्थक है पेड़, उसकी क्या जरूरत थी, ऐसा कुछ रचना है, इसमें से दो लिखना था। उसके बाद दोहा छंद की विशेषताएं बताइए। तो दोहा में आपको ऐसा लिखना था कि दोहा चार चरण का होता है। प्रथम और तृतीय चरण में 13-13 मात्राएं होती है, द्वितीय और चतुर्थ चरण में 11-11 मात्राएं होती हैं। उसके बाद विभाग 3 विशेष अध्ययन कनुप्रिया। तो देखते हैं इसमें क्या है। कनुप्रिया की व्यथा का वर्णन। तो इसमें बताना था कि कनुप्रिया की व्यथा कैसी है, एग्जाम्पल के माध्यम से यहाँ बताया गया था।
तो आप अगर ये वाला पैसेज देखोगे, अब इन सूने शिखरों मृत्यु घाटियों में बने सोने के पतले गुंथे तारों वाले फूल सा निर्जन एक मिल गया, निरर्थक कांपता सा ये भी मिल गया, और सबसे पहला है सोने के पतले गुंथे तारों वाला पुल सा। तो इसका आएगा सबसे पहले निर्जन आएगा, उसके बाद निरर्थक, सोने के पतले तारों से बना हुआ और कांपता सा, ये चार इसके आएंगे। उसके बाद पद्यांश में आए हुए निम्न शब्दों का वचन परिवर्तन कीजिए। तो बाह का आएगा बाहें, सेतु का देखो अगर आपने सेतु लिखा है तो भी चलेगा, सेतुओ सेतुओ लिखा है तभी भी चलेगा, क्योंकि सेतु का अगर देखा जाए तो ऐसा कोई बहुवचन होता नहीं है, द्विवचन होता नहीं है। उसके बाद लीला का आएगा लीलाएं, घाटी का घाटिया। उसके बाद सुमत का प्रश्न है वृक्ष की उपयोगिता, इस पर अपने विचार लिखिए। सो आपको अपने हिसाब से लिखना था कि वृक्ष हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों है, हमें ऑक्सीजन देते हैं, हवा को स्वच्छ करते हैं, और यही सब आपको यहाँ पर लिखना था। तो आपने अपने हिसाब से जो भी कुछ लिखा होगा वहाँ पर मार्क्स आपको मिलेगा ही। उसके बाद निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर 80 से 100 शब्दों में लिखिए। तो कनुप्रिया की दृष्टि से जीवन की सार्थकता स्पष्ट कीजिए। सो भाई ये आपके स्वाध्याय में से ही था, इसलिए मैंने कहा था कि पहले स्वाध्याय बहुत अच्छे से कर लो, उसके बाद बाकी कुछ करना पाठ के अंदर। तो आगे देखते हैं विभाग 4 व्यवहारिक hindi. सबसे पहला प्रश्न मैंने कहा था कि 6 मार्क्स के लिए आएगा, तो देखो 6 मार्क्स के लिए यहाँ पर एक बड़ा प्रश्न है, जो तो को कांटा बुवे ताही बोई तू फूल, इस पंक्ति का भाव पल्लवन कीजिए। तो कबीर जी का एक दोहा है, जो तो को कांटा बुवे ताही बोई तू फूल, यानी कि जो आपके लिए कांटा बोएगा लेकिन आपको कांटा नहीं बोना है, आपको उसके लिए भी फूल ही बोना है, क्योंकि देखो जो कांटा बोएगा उसको बाद में कांटा ही मिलने वाला है, और जो फूल लगाएगा उसको फूल ही मिलेगा, यानी कि जो जैसा करता है उसके साथ ऐसा ही होता है। तो ये थोड़ा हार्ड था, आप में से बहुत लोगों ने इसे नहीं अटेम्प्ट किया होगा और ये पैसेज ही अटेम्प्ट किया होगा। तो पैसेज देख लेते हैं क्या क्या है आपका। ये देख सकते हो मैं उद्घोषक वाला पैसेज है। सबसे पहला है मंचीय आयोजन से मंच पर आने वाला पहला व्यक्ति, तो इसका यहाँ पर आपको मिल जाएगा पहला व्यक्ति संचालक, यहाँ पर आपको लिखना सिर्फ संचालक ऐसा नहीं था। उसके बाद मेरे कार्यक्रम का आरंभ, तो यहाँ पर देख सकते हो मेरे कार्यक्रम का आरंभ, तो यहाँ पर आपको देखोगे मेरे कार्यक्रम का आरंभ जिज्ञासा भरा होता है, आपको यहाँ पर पैसेज में मिल गया इसीलिए। उसके बाद मैं इस बात का ध्यान रखता हूँ कि कार्यक्रम कोई भी हो, तो यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में दिखेगा मैं इस बात का ध्यान रखता हूँ कि कार्यक्रम कोई भी हो मंच की गरिमा बनी रहे, तो आपको लिखना था इतना कि मंच की गरिमा बनी रहे। एंकर उद्घोषक का व्यक्तित्व दर्शकों की पहली नज़र में सामने आता है, आपको इजीली यहाँ पर मिल जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर था निम्नलिखित शब्दों के लिए परिच्छेद में आए हुए प्रत्यय शब्द लिखिए। तो उपसर्ग और प्रत्यय क्या होता है आपको पता ही होगा। उपसर्ग जो वर्ड के आगे लगता है और एक मीनिंगफुल वर्ड बनाता है, प्रत्यय जो वर्ड के पीछे लगता है। तो देखते हैं कैसे कौन कौन से वर्ड हैं। सबसे पहले व्यक्ति के लास्ट में, व्यक्ति के पीछे आया कौन सा वर्ड है देख सकते हो। तो व्यक्ति के पीछे यहाँ पर आप देखोगे तो व्यक्तित्व, व्यक्ति के आगे लगा है और व्यक्तित्व बना है। उसके बाद सहज के आगे, तो यहाँ पर देख लो इजीली मिल जाएगा, सहज का सहजता बना है। उसके बाद सतर्क का यहाँ पर इसके आगे ये सतर्कता बना है। और गरिमा का भी यही होगा कहीं पर। गरिमा का देखो, गरिमा का गरिमामयी, तो इसके आंसर कुछ ऐसे होंगे, व्यक्ति का व्यक्तित्व, सहज का सहजता, सतर्क का सतर्कता और गरिमा का गरिमामयी। उसके बाद फिर से एक सोमत पूछा गया है, व्यक्तित्व विकास में भाषा का महत्व, इस पर अपने विचार लिखिए। तो आपको अपने हिसाब से लिखना था। उसके बाद निम्नलिखित में से किसी एक का उत्तर 80 से 100 शब्दों में लिखिए। तो ये आपके स्वाध्याय में था, ठीक है, स्वाध्याय का प्रश्न है। उसके बाद अथवा पूछा गया है MCQ वाला ही, तो कमेंट करके बताइए कि आपने MCQ attempt किया या जो ऊपर वाला क्वेश्चन है बड़े क्वेश्चन उसको अटेम्प्ट किया। तो सबसे पहला है विपुल पठन डैश तथा भाषा का समुचित ज्ञान होना आवश्यक है। तो इसका आएगा चिंतन, ये ब्लॉग लेखन वाले में से था। और सेकंड का आएगा औचित्यपूर्ण, पहले का चिंतन, उसके बाद सेकंड का औचित्यपूर्ण, तीसरा किसी भी कार्यक्रम में मंच संचालक, उसके बाद चौथा भारत में 2002। उसके बाद ये आपका अपठित गद्यांश था। देखते हैं कि इसमें क्या क्या था और कैसे लिखना था। सबसे पहला है रविशंकर जी को प्राप्त पुरस्कार, तो इसका यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर इजीली मिल जाएगा। पद्म विभूषण, मैग्सेसे, ग्रैमी, क्रिस्टल तथा फुकुओका, इसमें से कोई चार लिखना था आपको। तो इसमें से कोई भी चार लिखना था, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो पद्म विभूषण, मैग्सेसे, ग्रैमी, क्रिस्टल, ऐसे चार लिखने थे आपको। उसके बाद निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन कीजिए। नर्तक का आएगा नर्तिका, ठीक है, नर्तक यानी कि जो मेल डांसर होता है, और नर्तकी आएगा, नर्तिका नहीं, नर्तक का नर्तकी, नर्तकी यानी कि फीमेल डांसर। माता का पिता, पंडिताइन का पंडित, पुत्र का पुत्री। उसके बाद यहाँ पर फिर से एक आपका दिया गया है स्वमत का प्रश्न। उसके बाद यहाँ पर पारिभाषिक शब्दावली वाला है, तो इनवैलिड का अवैध, उसके बाद इंटरप्रीटर का दुभाषिया, कमीशन का आढ़त, पेड अप का चुकता, फ्रिक्शन का आएगा घर्षण, मेटरोलॉजी का मौसम विज्ञान, आउटपुट का निकास और ऑक्सिलरी मेमोरी का सहायक स्मृति। इसमें से कोई चार अटेम्प्ट करने थे आपको।
उसके बाद विभाग 5 व्याकरण थोड़ा चौंकाने वाला लगता है, क्योंकि इसमें से कुछ कुछ स्वाध्याय में से था और कुछ कुछ स्वाध्याय में से नहीं था। क्या आपको भी ऐसा लगता है? तो सबसे पहला है काल परिवर्तन वाला, मुझे क्षण भर के लिए चौंका दिया था, इसको आपको सामान्य भूतकाल में परिवर्तित करना है। तो इसका आएगा मुझे क्षण भर के लिए चौंका दिया था नहीं लगता है। उसके बाद मैं इसके परिणाम की प्रतीक्षा करती हूँ, सामान्य भविष्यकाल, तो मैं इसके परिणाम की प्रतीक्षा करूँगी। उसके बाद आज ओजोन छतरी का अस्तित्व ही संकट में पड़ जाता है, इसको आपको पूर्ण वर्तमान काल में करना है। तो ऐसा आएगा कि आज ओजोन छतरी का अस्तित्व ही संकट में पड़ गया है। उसके बाद एक दुख की बात बताने जा रहा था, अपूर्ण वर्तमान काल, यानी कि वर्तमान में अभी वो हुआ नहीं है, चल रहा है, तो इसका आएगा एक दुख की बात बताने जा रहा हूँ। सो देखते हैं। उसके बाद है आपका अलंकार पहचान कर लिखिए, तो अलंकार वाला है, देखते हैं कि क्या क्या है इसमें। चरण सरोज पखारन लागा, तो इसका क्या आएगा? इसका आएगा रूपक अलंकार। उसके बाद जान पड़ता है नेत्र देख बड़े बड़े, हिरकों में गोल नीलम है जड़े, इसका आएगा उत्प्रेक्षा अलंकार। उसके बाद हनुमान की पूछ, तो इसका आएगा अतिशयोक्ति, करत करत अभ्यास के दृष्टांत अलंकार। फिर से बता देता हूँ, पहले वाले का रूपक अलंकार, दूसरे वाले का उत्प्रेक्षा अलंकार, तीसरे वाले का अतिशयोक्ति अलंकार, चौथे वाले का दृष्टांत अलंकार। एंड आगे देखते हैं, आगे आपका रस पहचान कर लिखो, तो सबसे पहले वाले का आएगा शांत रस। उसके बाद दूसरा कहा कैकेयी ने सक्रोध, दूर हट दूर हट दूर हट निर्बोध, तो इसका आएगा रौद्र। उसके बाद तू दयालु दीन हो, तो इसका आएगा आपका भक्ति। और चौथा सिर पर बैठो काग आंखी दो खात, तो इसका आएगा आपका बीभत्स अलंकार। एंड अब आगे दिया है निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखकर उचित वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो सबसे पहले वाला है तुति बोलना, इसका आपका आएगा अधिक प्रभाव होना या फिर प्रभावशाली होना, बहुत प्रभावशाली होना, ऐसा आपने लिखा होगा तो भी चलेगा। और वाक्य प्रयोग तो आपको अपने हिसाब से करना था। Then ढांचा डगमगा उठना यानी कि आधार हिल उठना, आपने इससे रिलेटेड कुछ दूसरा भी लिखा होगा तभी भी चलेगा। उसके बाद जहर का घूंट पीना, तो कड़वी बात सुनकर भी चुप रह जाना। उसके बाद चौथा बात का धनी होना यानी कि अपने वादे का पक्का होना, ऐसा आपने लिखा होगा तो भी चलेगा, या फिर इससे रिलेटेड थोड़ा थोड़ा बहुत अलग लिखा होगा तभी भी चलेगा। टेंशन मत लो उसका कि जो डाइजेस्ट में था वैसा ही लिखना था। एंड लास्ट में आपका देख सकते हो वाक्य शुद्धिकरण। तो वाक्य शुद्धिकरण बहुत ही चौंकाने वाला था, जो कि स्वाध्याय में से नहीं है, पाठ के बीच बीच का लाइन इन्होंने उठा कर लिया है और ज़्यादा कुछ हार्ड भी नहीं है। जैसे कि सबसे पहला है इस खुशी में फूल झूम रहे थे, तो यहाँ पर क्या गलत है, यहाँ पर इस ये सही है, खुशी ये वर्ड सही है, मे वर्ड सही है, फूल वर्ड सही है, झूम झूम ये वाला वर्ड गलत है, यहाँ पर झूम दूसरा वाला आएगा, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। Then दूसरा है निराला जी अपने शरीर, जीवन और साहित्य सभी में असाधारण हैं। तो यहाँ पर साहित्य ए वर्ड गलत है, दूसरा वाला साहित्य आएगा। आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि कौन सा साहित्य आएगा। तीसरा, नए मूल्यों का निर्माण करना है, इसमें निर्माण ये शब्द गलत है, निर्माण ऐसा वाला आएगा, ये वाला नहीं आएगा, इसमें निर्माण ऐसा वाला है। तो आगे देखते हैं, मैंने फिर चुप रहना ही उचित समझा। तो इसमें फिर और चुप ये दो गलत है, तो फिर इसमें ए वाला फिर आएगा और चुप इसमें ए वाला चुप आएगा, तो ये इसमें गलत है। तो ये था आपका पेपर hindi का। अब आप बताइए कि कितने मार्क्स आपको मिल सकते हैं, कितना मार्क्स आपने सोचा है, कितने मार्क्स का लिखा है। तो यही था आज का वीडियो। धन्यवाद वीडियो पूरा देखने के लिए।